Hello guys, welcome back to pc wale YouTube channel and आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं AMD के कुछ आने वाले न्यू CPUs एंड उनके ड्रॉप होती हुई प्राइसिंग के बारे में। तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि AMD ने 7000 सीरीज़ के अपने CPUs लॉन्च कर दिए हैं एंड उनकी pricing you know budget gamers के लिए उतनी अच्छी नहीं है। एंड इंटेल ने कॉम्पिटिशन में अपने थर्टीन्थ जेन के CPUs निकाले हैं जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं, <laughs> नॉट थर्टी नाइन हंड्रेड के जो कि अट्रैक्टिव है बट हीट को भी अपनी तरफ ज़्यादा ही अट्रैक्ट करता है। तो मैं बोलूँगा बजट गेमर्स के लिए जो ऑप्शंस हैं वो काफ़ी लिमिटेड हैं अभी के लिए, लेकिन, लेकिन अभी गुड न्यूज़ दो निकल के आ रही हैं। गुड न्यूज़ ये है कि AMD पहली बात तो अपने प्राइस डाउन करने वाला है, तो जो कि अपने आप में एक अच्छी चीज़ है। प्राइस डाउन होंगे तो मतलब बजट गेमर्स के लिए अच्छा होगा, चीज़ें ज़्यादा अफोर्डेबल होंगी। दूसरी चीज़ ये होने वाली है कि ना केवल प्राइस डाउन होगा बल्कि नए Budget CPUs AMD निकाल सकता है। ना इससे पहले कि मैं तुमको आज की वीडियो की इन्फॉर्मेशन दूं, हाँ हमारी वीडियो के स्पॉन्सर्स यानी कि किंगस्टन फ्यूरी। तो अगर तुम एक D D R four RAM लेने के लिए मार्केट में हो then this RAM should be on your list, because ये RAM जो है, अगेन ये वाली जो मेरे पास एग्जैक्ट मॉडल है वाइट कलर में आती है। बहुत सारे लोग आजकल मैं देख रहा हूँ उनको white and black theme PC build करना होता है। जनरली जो तुम RAM वैम लेते हो ब्लैक कलर में तुम्हें मिलती है क्योंकि एक सेफ न्यूट्रल कलर है, बट वाइट कलर की ढूंढना और अच्छी वाली ढूंढना थोड़ा मुश्किल होता है, तो ये तुम्हें वाइट कलर में मिलती है। आर जी बी इसकी एकदम डिफ्यूज्ड है और मेरे पास जो मॉडल है ये है थर्टी सिक्स हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ का, या फिर मैं बोलूँ टेक्निकली मेगा ट्रांसफर्स पर सेकंड, मुझे आदत डालनी होगी मेगा ट्रांसफर पर सेकंड बोलने की। तो thirty six hundred mega transfers per second की ये वाली जो RAM है ये एक काफ़ी अच्छा स्वीट स्पॉट है। डी डी आर फोर है, तो अगर तुम एक थर्टीन जेन बेस बिल्ड कर रहे हो, पुराना ryzen बेस्ड कोई बिल्ड कर रहे हो थर्टी सिक्स हंड्रेड या you know कुछ भी आप बिल्ड कर रहे हो फाइव थाउजेंड सीरीज बेस्ड, तो थर्टी सिक्स हंड्रेड एक अच्छा खासा स्वीट स्पॉट है और ये आपको अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाएगी। एंड सारे जितने भी मेजर MOTHERBOARD मैन्युफैक्चरर्स और उनके आर जी बी सपोर्ट वाले सॉफ्टवेयर है उनका भी तुम्हें इसके अंदर सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपको चेकआउट करना है तो कर सकते हो Kingston Fury R G B special edition. तो ये दोनों लोगों के लिए अच्छी चीज़ है, जो लोग नए CPU लेना चाहते हैं उनके लिए सस्ते में CPU आ जाएंगे, और जिन लोगों को सस्ते CPU चाहिए, नए CPU चाहिए, सस्ते में चाहिए, Budget CPU चाहिए, उनके लिए Budget CPUs आ रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं ऑलरेडी एग्जिस्टिंग 7000 सीरीज के CPUs के बारे में। तो जैसे कि मैंने आपको बोला, इंटेल ने काफ़ी अच्छा कंपटीशन उतारा है थर्टीन्थ जेन के साथ, और एक हेल्दी कंपटीशन मार्केट के लिए हेल्दी रहता है, वी ऑल नो। एंड ये तुम्हें उसका एक नतीजा भी दिख रहा है कि लाइक इंटेल ने हेल्दी कंपटीशन निकाला, तो अब AMD की तरफ से रूमर्स आ रहे हैं। इवन मैंने, um, you know कई अपने सोर्सेस से, कई जगहों से जो है ये खुद से सुना भी, और ये चीज़ें इंटरनेट पे भी अब सर्कुलेट हो रही हैं कि AMD जो है वो अपने 7000 सीरीज़ के जो प्रोसेसर्स हैं उनके प्राइसिंग डाउन करने वाला है बिकॉज इंटेल का थर्टीन्थ जेन रैप्टर लेक के रिस्पॉन्स में। और ये एक बहुत अच्छी चीज़ है बिकॉज हम जानते हैं कि AMD का जो प्लेटफॉर्म है उसके अंदर only D D R five supported है, MOTHERBOARD जो काइंड ऑफ थोड़े हायर एंड की साइड है, तो AMD का प्राइस डाउन करना एक चीज़ों को थोड़ा अफोर्डेबल बनाता है और एक गुड जेस्चर दिखाता है towards their customers, towards their loyal fan boys. और एक रीजन है कि लोग स्टिल AMD लेना चाहते हैं, ऑल्दो अभी के लिए परफॉर्मेंस क्राउन जो है वो थर्टीन्थ जेन के पास है, AMD थोड़े से मार्जिन से जो है वो पीछे रह जाता है, but still even though AMD performance में थोड़ा सा पीछे अभी है और कोर काउंट में भी, बट बट स्टिल लोग AMD लेना चाहते हैं। और उसके पीछे एक बहुत बड़ा मेजर रीजन ये है कि AMD प्रॉमिस करता है तुमको कई सारे मल्टीपल सालों का प्लेटफॉर्म अपग्रेड, यानी कि तुम ए एम फाइव सॉकेट को ही, यानी तुम आज अगर एक MOTHERBOARD ले लो A M five socket based, तो तुम उसको आने वाले कई सालों तक बिना MOTHERBOARD चेंज किए सिर्फ बायोस अपडेट करके अपना प्रोसेसर चेंज कर सकते हो। और ये एक बहुत बड़ी कमिटमेंट है to gamers, to content creators, to everyone. ठीक है, कोई नहीं चाहता कि वह एडिशनल पैसे स्पेंड करता रहे साल दर साल अपना प्रोसेसर अपग्रेड करने के लिए, अपना pc अपग्रेड करने के लिए, जस्ट you know. और ये एक अच्छी कमिटमेंट है। तो इवन दो तुम्हें AMD थोड़ी सी कम परफॉर्मेंस दे रहा है कंपेयर थर्टींथ जनरेशन, बट तुमको एक अच्छी कमिटमेंट मिल रही है। और ये कमिटमेंट जब AMD ने ए एम फोर के वक्त में करी थी तो बहुत सारे लोग उसी वजह से AMD की तरफ जा रहे थे। तो ये एक बहुत बड़ा रीजन है, लोग स्टिल अभी AMD की तरफ लीन हो रहे हैं। तो उसके ऊपर अगर AMD अगर थोड़ा सा प्राइस डाउन करता है तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ होने वाली है। और कई जगहों पर तो हम देख भी रहे हैं कि जैसे तुम्हारे यूएस हो गया, यूरोप हो गया, वहाँ पे तो प्राइस डाउन देखने को भी मिले हैं। तुम्हारा जो ब्लैक फ्राइडे की सेल है वहाँ पे तो काफ़ी ज़्यादा प्राइस डाउन तुम्हें देखने को मिला AMD के 7000 सीरीज के जो प्रोसेसर है उनके ऊपर। Even in Europe Black Friday की सेल पे नहीं, बट नॉर्मली ऐसे ही कई रिटेलर्स ने जो है वो ऑलरेडी प्राइस डाउन करना शुरू कर दिया है, um, तुम्हारे 7000 सीरीज़ के CPUs का। और ये एक तुम्हारा सिर्फ 7000 सीरीज़ के लिए नहीं है, जब 7000 सीरीज़ के प्राइस कम होंगे तो उनसे जो लोअर एंड सीरीज़ है 5000 सीरीज़, 3000 सीरीज़, क्योंकि आज मैं जानता हूँ बहुत सारे गेमर्स ऐसे भी होंगे जो स्टिल Ryzen 5 3600 लेने के लिए तरस रहे होंगे, जो स्टिल सोच रहे होंगे कि जब 7000 सीरीज़ सस्ती होगी तब जाके मैं 3000 सीरीज़ का CPU लूंगा। बहुत सारे गेमर्स ऐसे भी हैं यहाँ पे, तो उन लोगों के लिए भी काइंड ऑफ ये एक गुड न्यूज़ है कि भाई जब तुम्हारी 7000 सीरीज सस्ती हो रही है तो ऑफकोर्स उससे 5000 सीरीज सस्ती होगी, और जब 5000 सीरीज सस्ती होगी तो थोड़ी बहुत तुम्हारी 3000 सीरीज भी तो सस्ती होगी। तो काइंड ऑफ बहुत सारे लोग उस ऑफर में, डील में, you know, उनके लिए वेट करते हैं और ये होने वाला है, ये इवेंचुअली होगा because, because थर्टींथ जन एक अच्छा कॉम्पिटिशन निकला ना। अब बात करते हैं आने वाले न्यू बजट प्रोसेसर्स के बारे में। तो अब हम जानते हैं कि भैया देखो तुम्हारे जो 7000 सीरीज के जो प्रोसेसर हैं सारे एक्स वेरिएंट वाले हैं, सबके एंड में एक एक्स लगा हुआ है और ये सारे हाई एंड प्रोसेसर्स हैं। लेकिन, लेकिन एक समय आएगा जब इंटेल अपने थर्टींथ जेन के अंदर बजट CPUs निकालेगा, ठीक है, वी ऑल नो दैट कि थर्टीन फोर हंड्रेड है ना, thirteen five hundred, thirteen one hundred I three, इस टाइप के प्रोसेसर्स भी आएंगे। एंड तुम्हारा जो AMD है उसको उसके कंपटीशन में कुछ तो निकालना ही पड़ेगा। अभी के लिए तो इंटेल ने सिर्फ के सीरीज़ के CPU निकाले हैं, लेकिन कभी ना कभी नॉन के या एफ वाले CPU तो निकालेगा इंटेल, तो उसके कंपटीशन में AMD को भी कुछ निकालना होगा। तो यहाँ पे AMD जो है वो प्रिपेयर कर रहा है नॉन एक्स सीरीज़ के CPU, 7000 सीरीज़ के, यानी कि 7600 नॉन एक्स, तुम्हारा 7800 नॉन एक्स, 7900 12 कोर का नॉन एक्स, और इनके अंदर जो है वो डिफरेंस होगा बस क्लॉक स्पीड्स का, नंबर ऑफ कोर्स बिल्कुल तुम्हारे सेम होंगे और टीडीपी का यहाँ पे डिफरेंस होगा। जो तुम्हारे एक्स वाले वेरिएंट्स हैं उनकी टीडीपी हाई है, इन वालों की एक्सपेक्ट की जा रही है कि उनके मुकाबले लो होगी, 65 वॉट जो है वो एक्सपेक्ट की जा रही है। But as we all know कि AMD के CPUs अनलॉक्ड होते हैं, ओवरक्लॉकिंग के लिए फ्री होते हैं, तो तुम इन नॉन एक्स वाले CPUs को लेके इनको एक्स वाले जो वेरिएंट है उनके जितना ओवरक्लॉक आराम से कर सकते हो। लोगों का एक हमेशा से ट्रेंड रहा है, इवन बहुत पुराने टाइम से। मैंने जब ryzen का सबसे पहला CPU लिया था, जो ryzen का सबसे एंट्री लेवल CPU था वो था Ryzen 3 1200, मैंने उसको ओवरक्लॉक करा था और ओवरक्लॉक करके अच्छी खासी परफॉर्मेंस निकाली थी। लोग ऐसा ही करते थे, लाइक हम तुम्हारा Ryzen 5 1600 लेंगे और उसको 1600X जैसा ओवरक्लॉक कर लेंगे, Ryzen 5 2600 लेंगे, 2600X जैसा ओवरक्लॉक कर लेंगे, 1700 लेंगे, 1800X 1800 जैसा ओवरक्लॉक कर लेंगे। तो ये पुराने लोग जो देख रहे हैं, जिनको पता है इन CPUs के बारे में, वो लोग इसको अच्छे से अंडरस्टैंड कर रहे हैं, अच्छे से समझ रहे हैं, तो ये काइंड ऑफ अच्छी चीज़ है। तो अगेन नॉन एक्स वेरिएंट है, प्राइस इनकी कम होगी एक्स वेरिएंट के मुकाबले, तुम उनको ओवरक्लॉक कर सकते हो एक्स वेरिएंट जितना तुम्हें बिल्कुल एकदम तुम क्लोज ला सकते हो, तुम्हारा उन्नीस बीस का परफॉर्मेंस डिफरेंस रह जाएगा between this processors and X वाला वेरिएंट। और ये एक्सपेक्ट किए जाने हैं कि ये तुम्हारा जो जनवरी है उसमें आएगा। जनवरी के टाइम पे तुम जानते हो कि तुम्हारा सी ई एस होता है, उसके अंदर तुम्हारा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इंटेल भी अपने Budget CPUs निकालेगा, उसके अंदर एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि तुम्हारे लैपटॉप्स के लिए भी जो है तुम्हारे फोर्टी सीरीज या कुछ और चीज़ें भी आएंगी। तो बहुत सारी चीज़ें सी ई एस में एक्सपेक्ट की जाती है, नए फोन्स, नई टेक्नोलॉजीज एंड नए डिवाइसेस। तो वहाँ पे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि तुम्हारा जो जनवरी वाला टाइम है वहाँ पे ये नॉन एक्स वाले जो CPUs हैं ये लॉन्च होंगे। और जब ये लॉन्च होंगे तो you know price किस तरीके से डाउन होगी, ऑलरेडी प्राइस डाउन होने की बात करी जा रही है, AMD officially price down करेगा, तो बहुत सारी चीज़ें होनी बाकी हैं। तो बजट गेमर्स आपके लिए जो है वो अगर चीज़ें ऐसे ही रहती हैं, सुनहरी रहती हैं, क्रिप्टो जो है वो फिलहाल के लिए डाउन चल रहा है, अच्छे से बिल्कुल ख़त्म वाला डाउन चल रहा है, तो बहुत एक मैं बोलूँगा गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आपके लिए बजट गेमर्स के लिए। वेट करो, अगर तुमको सेकंड हैंड मार्केट में अच्छी डील्स मिलती हैं उनको ग्रैब करो। धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।